नमस्कार दोस्तों, आप सभी का welcome है पीएस क्लासेस में। जैसा कि आप जानते हैं, सबसे विश्वसनीय और प्रमाणित सूचना लेकर के पीएस क्लासेस प्रयागराज से प्रेजेंट होता है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती आदेश, यूपी में 4000 नई भर्ती विज्ञापन का आदेश, और इसी के साथ हम बात करेंगे Lt ग्रेड नई शिक्षक भर्ती खुशखबरी और tgt pgt 2022 परीक्षा बिग न्यूज के साथ ही साथ हम बात करेंगे यूपी पीएससी व UP triple S C big news के बारे में। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और राइट साइड में बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो आदेश है उसके बारे में क्या है। जैसा कि दोस्तों आप बहुत दिनों से इंतजार कर रहे हैं, नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती लगभग चार साल हो गया अभी नहीं आई है। लेकिन ऐसे में दोस्तों एक बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है और इससे ये क्लियर हो जा रहा है कि आपके इस नए वर्ष में अच्छे पैमाने पर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी होगा। आइए सीधे हम बात करते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है जूनियर बेसिक शिक्षकों के पदोन्नति का कार्यक्रम जारी। दोस्तों आपको बता देना चाहते हैं कि बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव ने सभी बीएसए को दिए निर्देश, जिसके बारे में कल जो है नोटिस भी जारी की गई है। बेसिक शिक्षा परिषद के जूनियर बेसिक विद्यालयों के शिक्षक शिक्षिकाओं की पदोन्नति और पदस्थापना के लिए विस्तृत कार्यक्रम परिषद सचिव प्रताप सिंह बघेल ने जारी किया है। दोस्तों पदोन्नति के लिए अस्थायी सहायक अध्यापक अध्यापिका के रूप में न्यूनतम पाँच वर्ष का अध्यापन अनुभव होना अनिवार्य है। इसी के साथ दोस्तों अब बात करें तो पदोन्नति की कार्रवाई 10 अप्रैल तक पूरी की जानी है। इसका विवरण 30 अप्रैल तक मानव संपदा पोर्टल पर अपडेट करने के निर्देश जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों बीएसए को दिए गए हैं। इसे समय पर पूरा कराने के लिए दो नोडल अधिकारी बनाए गए हैं। तो दोस्तों सब मिलाकर आप देख सकते हैं अप्रैल तक जो है पदोन्नति शिक्षक शिक्षिकाओं के उनतीस अप्रैल तक कार्यभार ग्रहण होगा, जिसका विवरण मानव संपदा पोर्टल पर 30 अप्रैल तक अपडेट किया जाना है। तो दोस्तों ये जो पदोन्नति हो रही है ये सीधे आपको संकेत दे रही है कि नई शिक्षक भर्ती के लिए रास्ता तैयार हो रहा है। तो अगर आप सुपर टेट की तैयारी कर रहे हैं, नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, तो आपके लिए गुड न्यूज़ है। आप अपनी तैयारी में निरंतर बने रहें, क्योंकि आने वाले अप्रैल के बाद जो है भर्तियों का कार्यक्रम शुरू हो सकता है। इसी के साथ दोस्तों अगर हम बात करें तो यूपी में 4000 नई भर्ती विज्ञापन का आदेश। आइए दोस्तों बात करते हैं, आप सभी के लिए एक भर्ती का विज्ञापन यहां पर देखने को मिल रहा है। ऐलान प्राविधिक सहायक के 3436 पद भरे जाएंगे। दोस्तों जैसा कि आपको बता देना चाहते हैं, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ग्रुप सी कृषि प्राविधिकी सहायक के तीन पदों पर जल्द भर्तियां करने जा रहा है। इन भर्तियों में पुराने 906 पदों पर पुराने आवेदकों को प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पीटी से छूट देते हुए मौका दिया जाएगा। दोस्तों, आपको बता देना चाहते हैं कि जो पुराने आवेदन किए हैं उन्हें पीटी नहीं देना पड़ेगा, उनको पीटी से छूट मिलेगी। इसी के साथ दोस्तों आपको बता दें कि आयोग इसके लिए जल्द आवेदन लेने की तैयारियां भी कर रहा है और ये भर्ती जो है 20 सालों से भटक रहे लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश ने अक्टूबर 2013 में ग्रुप सी के 6,628 पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगा था। दोस्तों, इसी के साथ हम आपको बता देना चाहते हैं आपकी बहुप्रतीक्षित न्यूज जिसका नाम है Lt ग्रेड शिक्षक भर्ती खुशखबरी, और इसी के साथ tgt pgt 2022 परीक्षा बिग न्यूज़ पर हम बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको बता दें कि Lt ग्रेड नई शिक्षक भर्ती के बारे में अपडेट निकल करके आ रही है कि जो Lt ग्रेड नई शिक्षक भर्ती है उसके लिए अभ्यर्थियों ने प्रदर्शन किया था और फिर आश्वासन मिला था कि 10 दिनों के बाद जो है सबसे पहले वेटिंग लिस्ट जारी की जाएगी और इसी के साथ साथ सरकार को बार बार ये सूचनाएं दिया जा रहा है जो अर्हता विवाद है। दोस्तों, सब मिलाकर अप्रैल के बाद जो है जो सूचना मिल रही है कि आपका जो Lt ग्रेड का जो अर्हता विवाद है उसको समाप्त करते हुए लोक सेवा आयोग से आपकी नई Lt ग्रेड की भर्ती देखने को मिल सकती है। इसी के साथ दोस्तों अगर हम बात करें tgt pgt 2022 परीक्षा की बिग न्यूज़ क्या निकल करके आ रही है, जैसा कि कल भी एक वीडियो हमने बनाया था और आज भी अपडेट निकल करके आई है कि UP TGT PGT exam date व सीट वृद्धि जो है उस पर प्रक्रिया चल रही है। और आपको बता दें कि आपका अप्रैल के बाद जो है सरकार ये नीति बना रही है कि लगभग तीन से चार महीने के बीच में आपके UP TGT PGT का जो एग्ज़ाम होगा करा करके और उसका रिजल्ट जारी करने का पूरा प्रयास किया जा रहा है। तो आप सभी अपनी तैयारी में लगे रहें और निरंतर तैयारी करते रहें, क्योंकि अब की बार आपको अपनी एक सीट सुनिश्चित करनी है। इसी के साथ दोस्तों हम बात करते हैं यूपीपीएससी व यूपी ट्रिपल एससी बिग न्यूज क्या है। यहाँ पर आपको सीधे ले चलते हैं। आप देख सकते हैं कि पांच विभागों में सीधी भर्ती के लिए आवेदन शुरू हो गया है। विज्ञापन जारी, पंद्रह पदों पर की जाएगी भर्ती। आवेदन आवेदनों की संख्या अधिक होने पर कराई जाएगी स्क्रीनिंग परीक्षा। दोस्तों यहां पर आप सीधे देख सकते हैं पांच विभागों में पंद्रह पदों पर सीधी भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन बृहस्पतिवार से शुरू हो गए हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यूपीपीएससी ने भर्ती का विस्तृत विज्ञापन अपनी वेबसाइट पर जारी कर दिया है। और इसी के साथ दोस्तों आपको बता दें कि आवेदन शुल्क बैंक में जमा करने की अंतिम तिथि 2 मार्च और आवेदन की अंतिम तिथि 6 मार्च निर्धारित की गई है। इसी के साथ दोस्तों हम यहाँ पर एक और लेते हैं, यूपीएससी ने जारी किया विज्ञापन, 10 पद हैं, मार्केटिंग स्पेशलिस्ट व अन्य पद खाली हैं। ये आयु सीमा आपकी दी गई है, पात्रताएं हैं और चयन प्रक्रिया है।
आवेदन की अंतिम तिथि सोलह फरवरी है दोस्तों, और आवेदन शुल्क रुपये पच्चीस हैं और आपकी वेबसाइट है ये। तो दोस्तों सब मिलाकर के आप अपनी तैयारी में लगे रहें, निरंतर तैयारी करते रहें। जैसा होगा जो भी होगा सबसे पहले आप तक सूचना पहुंचाने की पूरी कोशिश करता रहेगा पीएस क्लासेस। तो दोस्तों अगर अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और राइट साइड में बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि सबसे विश्वसनीय और प्रमाणिक सूचना सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आप अपनी तैयारी में मजबूती से लगे रहें, क्योंकि सब मिलाकर के आपको दो हज़ार तेईस में लेना है अपना एक सीट। तो मेहनत करते रहिए, फिर मिलते हैं नए खबर के साथ। Bye bye, take care, have nice day, thank you so much.